आज आप लोग को बताते हैं कि इम्पोर्टेंट चौदह क्वेश्चन जो कि आप लोग का income tax computation return filling में आ सकता है, जो कि हमेशा एग्जाम में आते रहा है। ये सब क्वेश्चन आप लोग को अलग करके थोड़ा सा बता रहे हैं, ठीक है। आप लोग सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या लिखता है, explain briefly about ten. Ten मतलब होता है tax deduction and collection account number, ठीक है। सेकेंड है आप लोग का फॉर्म सिक्सटीन ए के बारे में लिखना है। थर्ड है I T R one हम दिए, लेकिन जितना I T R है ना सब के बारे में थोड़ा थोड़ा सा पढ़ लीजिए, कोई भी I T R के बारे में लिखने आ सकता है शॉर्ट नोट, ठीक है। पांच डिसएडवांटेज बताना है manual filling of return, manual मतलब अपने से रिटर्न फिलिंग करना, not electronic माध्यम से। पांच डिफरेंस बताना है ई फिलिंग में और मैनुअल फिलिंग ऑफ रिटर्न में, ठीक है, अपने से भरना और कंप्यूटर के द्वारा भरना। पेन के बारे में एकदम अच्छा से पढ़ के जाना है। Who are the responsible for deduction, मतलब टीडीएस के लिए कौन उत्तरदायी है, ठीक है, कौन टीडीएस देता है। Write the name of five specified financial transaction in which PAN is mandatory, ठीक है, पांच ट्रांजैक्शन लिखना है जहां पर पैन कार्ड क्या मैंडेटरी है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग का क्वेश्चन है, ठीक है, शॉर्ट नोट लिखना है, short note write a note on various provision of new tax regime, ठीक है, इसके बारे में आप लोग अच्छा से पढ़ लीजिएगा। Explain various type of TDS certificate, TDS certificate क्या होता है, टीडीएस क्या होता है, ये सब चीज़ अच्छा से देख लेना है, ठीक है, इसके बारे में क्या प्रोविजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या, various type of verification ITR by submit by NSSC, मतलब जो क्या क्या वे है कि ताकि हम लोग जो आईटीआर सबमिट करते हैं एसएससी के द्वारा वेरिफिकेशन करने का क्या क्या तरीका है, ठीक है। Explain various types of ITR form used by the different types of SC, जितना तरह का आईटीआर है, ठीक है, कब क्या यूज किया जाएगा और कौन कौन सा करदाता उसको यूज करेगा, इसके बारे में क्वेश्चन नंबर बारह में आप लोग को पढ़ना है। ई फिलिंग क्या होता है, इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज और लिमिटेशन, ये हमेशा याद करके जाइएगा, इंपॉर्टेंट है, है ना। क्वेश्चन हम तो बार बार एक ही सेंटेंस बोलते हैं, क्वेश्चन सेट करने वाले पर डिपेंड करता है किस प्रकार का क्वेश्चन को सेट करता है। अभी तक आप लोग वीडियो लाइक नहीं किए होंगे, हमको पता है बहुत सारे बच्चे लोग आप लोग देख के निकल जाएंगे। वीडियो अभी भी लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लास्ट क्वेश्चन हम लोग का, write various steps of computation of total income. Total income निकालते समय क्या क्या स्टेप को उठाया जाता है बच्चों, तो इसका आंसर बच्चों हम आप लोग को ये जो क्वेश्चन है ना, ये आंसर हम पहले ही दे चुके हैं, उसमें से आप लोग खोज लीजिएगा। इस लगभग सबका आंसर दिया हुआ, एक दो का नहीं दिया हुआ तो अपने स्तर से आप सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। अब सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दिए, हो सकता है इसमें से बहुत सारा क्वेश्चन कल आप लोग का एग्जाम में आ सकता है, पहले तैयारी कर लिए होंगे उसके बाद इस पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब यही सिर्फ यही क्वेश्चन के भरोसे नहीं चल जाना है, ठीक है बच्चों। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।